मृत्यु के बाद आत्मा के साथ क्या होता है, उसे अपना शरीर छोड़ने में कितने दिन लगते हैं और किन किन परेशानियों से एक आत्मा का सामना होता है, ऐसे कई सवाल हम सभी के मन में चलते रहते हैं और आज इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने जा रहे हैं। जब कभी भी आपके किसी अपने की मृत्यु हुई हो तो आपके मन में ये ज़रूर आया होगा कि क्या अभी भी उनकी आत्मा आपके आसपास है या वो आपको देख रहा है या फिर आपसे बात करना चाहता है या फिर दूर आसमान में तारा बन गया है। मृत्यु और आत्मा से जुड़े सभी रहस्य हमें मिलते हैं हिंदू धर्म के 18 महाकाव्यों में से एक गरुड़ पुराण में, जिसमें इस बारे में विस्तार में बात की हुई है। मौत से 3-4 घंटे पहले ही इंसान के पैर ठंडे हो जाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पैरों का अर्थ सोल चक्रों से कनेक्शन टूट जाता है, यानी कि धरती की सतह से संबंध टूट जाता है, जिसके बाद आत्मा को धरती से ले जाने के लिए यमराज यमलोक से रवाना हो जाते हैं। मृत्यु के बाद आत्मा शरीर से अलग होने लगती है। उसका कारण होता है एस्ट्रल कॉर्ड का टूटना। एस्ट्रल कॉर्ड होता क्या है, पहले ये जान लेते हैं। दरअसल एस्ट्रल कॉर्ड हमारे शरीर और आत्मा को जोड़ने का काम करता है और जब मृत्यु होती है तो ये एस्ट्रल कॉर्ड टूट जाता है, जिसके बाद आत्मा वापस शरीर के अंदर प्रवेश नहीं कर सकती है। अब इसको ऐसे समझिए, अगर एस्ट्रल कॉर्ड नहीं टूटता है तो आत्मा वापस शरीर में प्रवेश करने का प्रयास करती है, जिसके कारण बॉडी में हलचल नजर आती है। लेकिन अगर एक बार एस्ट्रल कॉर्ड टूट गया तो आत्मा वापस शरीर के अंदर प्रवेश नहीं कर सकती। इसके बाद आत्मा शरीर से ऊपर की ओर चलती जाती है और करीबन 12 से 14 फीट की ऊंचाई पर घूमती रहती है। इसके बाद आत्मा वहां मौजूद सभी लोगों से कहती है, मैं कहीं नहीं गई, मैं जिंदा हूँ। मगर जब कोई भी आत्मा को सुन और देख नहीं पाता तो आखिर में आत्मा ये मान लेती है कि जिस शरीर में वो रहा करती थी वो अब मर चुका है। इसके बाद होता है अंतिम संस्कार। शरीर के पंच तत्वों में लीन होने के बाद अब आत्मा का उस शरीर के साथ मोह भी खत्म हो जाता है। वो ये मान लेती है कि अब धरती में रहने का कोई मतलब नहीं है। अब वो आज़ाद हो जाती है और 7 दिनों तक वो उन सभी जगहों पर घूमती है जहां उसे जीवित रहते हुए जाना पसंद था। यानी कि अगर उसे किसी जगह से लगाव था तो वो आत्मा वहां भ्रमण करेगी। अगर उसे अपने किसी दोस्त से लगाव था तो वो उसके आसपास रहेगी। अगर बच्चे पसंद हैं तो बच्चों के आसपास घूमेगी, या फिर अगर पैसों से बहुत प्यार था तो तिजोरी के पास रहेगी। यानी कि 7 दिन तक आत्मा अपनी पसंदीदा जगहों, इंसानों या फिर चीजों के आसपास रहती है। 7 दिन बाद आत्मा इस धरती और अपने परिवार को अलविदा कहकर एक सुरंग के जरिए एस्ट्रल प्लेन तक पहुंचती है। इस सुरंग को पार करना बेहद मुश्किल होता है और आसान भी।
दरअसल मृत्यु के 12 दिन तक चलने वाली पूजा या फिर चलने वाली क्रिया इस यात्रा के संदर्भ से बेहद जरूरी होती है। अगर ये क्रिया और रीति रिवाज सही तरीके से हो जाते हैं तो आत्मा का सफर बहुत आसान हो जाता है, और अगर नहीं तो आत्मा इस यात्रा को पूरा नहीं कर पाती और धरती में ही विचरण करती रहती है। इसलिए कहा जाता है कि इंसान की मृत्यु के बाद उसकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करनी चाहिए और साथ ही क्षमा याचना भी मांगनी चाहिए, ताकि आत्मा अपने मन में किसी भी प्रकार का कोई गुस्सा लेकर पृथ्वी को छोड़कर ना जाए। अगर 12 दिन के ये रीति रिवाज और आत्मा की शांति की प्रार्थना सही तरीके से पूर्ण हो जाती है तो ये आत्मा के अंदर एक ऐसी शक्ति उत्पन्न करती है जो आत्मा को सुरंग के जरिए astral world में प्रवेश करने में मदद करती है। लेकिन अगर 12 दिन तक ये रीति रिवाज ठीक से नहीं हुए हो तो ये आत्मा ना तो astral world में जा पाती है और ना ही धरती में रह पाती है और बस यही ऐसे ही भटकती रहती है। एक बार जब आत्मा astral world में प्रवेश करती है तो पहले से मृत उसके पूर्वज उसका स्वागत करते हैं और आत्मा अपने पूर्वजों से मिलती है, उनके गले लगती है। इसके बाद एक दिव्य प्रकाश की मौजूदगी में आत्मा अपना पूरा जीवन देखती है और अपने साथ हुए बुरे व्यवहार के लिए क्रोधित होती है और अपने द्वारा किए गए बुरे कर्मों का अफसोस भी जताती है और खुद ही उसके लिए सजा मांगती है। इसी सजा के आधार पर वो अपने अगले जन्म के लिए रूपरेखा तैयार करती है। इस रूपरेखा का मतलब है कि अगले जन्म में सजा के तौर पर उसके साथ क्या-क्या होगा वो खुद ही तय करती है। अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी किसी व्यक्ति के साथ कुछ भी बुरा होता है, जैसे कि कोई गंभीर बीमारी या कोई बड़ा नुकसान या फिर और कुछ, तो वो हमेशा अपनी किस्मत को दोष देता है, मगर उसे ये मालूम नहीं होता कि ये जीवन उसने खुद ही चुना है। इसके बाद होता है धरती में आत्मा का पुनर्जन्म। अपने पिछले जीवन के कर्मों के हिसाब से आत्मा फिर से धरती में जन्म लेती है। वो खुद ही तय करती है कि उसे किस माँ की कोख से जन्म लेना है। आत्मा जन्म से पहले कभी भी औरत के गर्भ में प्रवेश कर सकती है और जन्म के बाद तारीख और समय के आधार पर बच्चे की कुंडली बनती है, जो उस बच्चे की पूरी जीवन रेखा तय करती है। ये वही जीवन रेखा होती है जो खुद वो आत्मा अपने लिए चुनती है। तो इस तरह से मृत्यु के बाद से लेकर पुनर्जन्म तक एक आत्मा अपना सफर तय करती है और खुद ही अपने अगले जन्म की रूपरेखा तैयार करती है।